How to fix OnePlus 3T can't place video call problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Video Call Problem जो यहाँ पे आपको हो रहा है उसको फिक्स कैसे कर सकते हैं, कैंट प्लेस वीडियो कॉल कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो जब दोस्तों हम किसी को वीडियो कॉल करने जाते हैं और उनको हम यहाँ पे वीडियो कॉल नहीं कर पाते तो क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो कॉल का ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा और यहाँ पे नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके का प्रॉब्लम होते हैं। तो किसी को वीडियो कॉल कर पाते, किसी को नहीं कर पाते, ये कैसा प्रॉब्लम है। तो ये दोस्तों मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ अच्छे तरीके से कि किस तरीके का प्रॉब्लम है। ठीक है, तो जानने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको आ, क्या करना होगा, अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम हो जाते हैं जैसे कि वीडियो कॉल किसी को कर पाते हैं किसी को नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको आ, क्या करना है, आपको चेक करना है जिस भी बंदे को कॉल कर रहे हैं, और आपको ये भी चेक करना है आपके मोबाइल पे रिचार्ज है या नहीं है, और आपको चेक करना है आप जिस भी बंदे को कॉल कर रहे हैं उसका नंबर वैलिड है या नहीं है, उसका मोबाइल पे वीडियो कॉल सपोर्ट करते या नहीं करते। क्योंकि यहाँ पे अगर उस बंदे का मोबाइल पे वीडियो कॉलिंग सपोर्ट नहीं करते तो आप उनको वीडियो कॉल नहीं कर पाओगे। अगर उस बंदे का वीडियो कॉल सपोर्ट करते मोबाइल पे तो आप उसको वीडियो कॉल कर सकते हैं। तो उसी वजह से ऐसा हो रहा है कि आप उसको कॉल कर पा रहे हैं और दूसरे को कॉल नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, किसी को कॉल पा रहा है, कॉल कर रहा है, कॉल कर पा रहा है वीडियो कॉल में और किसी को नहीं। तो इसका यही मतलब है कि सपोर्टेड और नॉन सपोर्टेड डिवाइस, जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप उनको वॉइस कॉल में पूछे कि आपके मोबाइल पे क्या वीडियो कॉल सपोर्ट करते हैं, ठीक है, उसके बाद ही आप कॉन्फर्म करें। लेकिन मान लीजिए आ, उस बंदे के मोबाइल पे वीडियो कॉल सपोर्ट करते हैं फिर भी आप नहीं कर पा रहे, तो आप दोस्तों जाइए प्ले स्टोर में फ़ोन सर्विस को अपडेट करने के लिए, उसके बाद जाइए सेटिंग पर, एक दफ़ा मोबाइल के नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। उसके लिए सिस्टम पर जाना है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करना है, reset WiFi mobile and Bluetooth पे क्लिक करना है, सिम सेलेक्ट करना है और रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना है। उसके बाद आपको जाना है ऊपर, ठीक है, बैक करके ऊपर में जाना है, ऐप एंड नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, सी ऑल ऐप्स पर जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सर्च करना है कैमरा ऑप्शन। पहले तो यहाँ पे फोर्स स्टॉप कर देना है, स्टोरेज एंड कैश पर जाके क्लियर स्टोरेज ओके कर देना है। उसके बाद बैक करना है, परमिशन पे जाना है और मोबाइल डेटा एंड वाईफाई का सेटिंग कुछ इस प्रकार के होना चाहिए आपके मोबाइल पे, ठीक है। उसके बाद आपको फ़ोन सर्विस पे जाना है, नीचे आपको जाना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद storage and cache, clear storage okay, और यहाँ पे आपको बैक करना है। बैक करने के बाद परमिशन पे जाना है, सारे परमिशन अलाउ करना है और mobile data and wifi users कुछ इस तरीके का सेट होना चाहिए, ठीक है। ये सारे बटन बंद और बैकग्राउंड डेटा इनेबल। उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड देन चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ आप चाहे तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करके देख सकते हो। उसके लिए आपको power button press and hold करके रखना है, पावर ऑफ बटन को दो सेकंड क्लिक करना है, यहाँ पे मिलेगा reboot to safe mode, okay कर दीजिएगा। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करें, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए और इसी प्रकार से आपका सॉल्यूशन यहाँ पे हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और जैसे, जैसे कि दोस्तों मैंने आपको कुछ रीजंस बताए हैं कि वीडियो कॉल किस वजह से नहीं हो रहा है, ठीक है। किसी का सपोर्ट करते किसी का नहीं करते, तो आप गूगल डुओ यूज़ कर सकते हैं। उस बंदे को भी कहिए कि आप भी गूगल डुओ रजिस्टर करें, तो आप एक दूसरे से उसके थ्रू बात कर सकते हैं। अगर Facebook है तो मैसेंजर से कर सकते हैं, अगर व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप वीडियो कॉल कर सकते हैं, अगर आपके पास सिग्नल ऐप है तो सिग्नल से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये जो वीडियो है पसंद आया होगा। Thanks for watching.
Amo जैसे।